28 अगस्त 2020 एक नोटिफिकेशन गवर्नमेंट की तरफ से आता है और 48 लाख केंद्रीय कर्मचारियों के होश उड़ जाते हैं। क्या था ये नोटिफिकेशन, मैं बताता हूं आपको विस्तार में। 28 अगस्त को ministry of personnel, public grievance and pensions department of personnel and training establishment की तरफ से एक नोटिस आता है, नोटिफिकेशन आता है ऑफिस मेमोरेंडम के रूप में। उसको देखने के बाद में ऐसे लोग, ऐसे सरकारी कर्मचारी जो आलस करते हैं या अपना काम सही ढंग से नहीं करते हैं, उन सबके होश उड़ चुके हैं अभी। और उनके अलावा बाकी जो 48 लाख कर्मचारी हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के, उन सबके मन में कहीं ना कहीं पे कोई ना कोई दुविधा जरूर है। इसके बारे में हम विस्तार में बात करेंगे आज। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को लाइक जरूर करना। इस ऑफिस मेमोरेंडम का जो सब्जेक्ट था वो था periodic review of central government employees for strengthening of administration under fundamental rule F R fifty six J slash I and rule forty eight of C C S pension rules 1972। इस मेमोरेंडम में बात की गई थी लोगों को, यानी कि सरकारी कर्मचारियों को public interest में retirement देने के बारे में। public interest में retirement का मतलब होता है कि अगर कोई कर्मचारी सही से अपना काम नहीं करता है और उसकी उम्र ज़्यादा हो चुकी है तो उसको रिटायर कर दिया जाए public interest के लिए, ताकि नया टैलेंट उस डिपार्टमेंट को ज्वाइन कर सके और उस डिपार्टमेंट इनोवेशन ला सके और भ्रष्टाचार को कम किया जा सके। ये था गवर्नमेंट का एजेंडा इस मेमोरेंडम को लाने का। अब बात करते हैं डिटेल में थोड़ा सा। ऐसा प्रावधान पहले से मौजूद है rule number 48 C C S pension rules 1972 में कि गवर्नमेंट किसी भी एम्प्लॉय को, किसी भी सरकारी एम्प्लॉय को निकाल सकती है और ऐसे किसी भी सेपरेशन को compulsory retirement नहीं माना जाएगा, यानी कि जबरिया retirement नहीं माना जाएगा इसको, और ना ही इसको एज ए पेनाल्टी ट्रीट किया जाएगा। ये सिर्फ इसलिए किया जाएगा ताकि डिपार्टमेंट को स्ट्रांग बनाया जा सके, डिपार्टमेंट इनोवेशन लाया जा सके। लेकिन जो लेकिन जो इस मेमोरेंडम का फोकस एरिया है वो फोकस एरिया उन लोगों के ऊपर है, ऐसे गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के ऊपर है जो कि अपना काम सही से नहीं करते। ऐसे कुछ पांच कंडीशन दी गई हैं इस ऑफिस मेमो के अंदर, वो पांचों कंडीशंस मैं आपको बताता हूँ। पहली कंडीशन, ऐसे गवर्नमेंट सर्वेंट जिनकी इंटीग्रिटी डाउटफुल है उनको रिटायर किया जाना चाहिए। दूसरी कंडीशन, ऐसे गवर्नमेंट सर्वेंट जो कि अपना काम इफेक्टिवली नहीं कर पाते उनको रिटायर किया जाना चाहिए। तीसरी कंडीशन है कि अगर कोई एम्प्लॉय, govt employee अपना काम सही से नहीं करता है और उसके retirement में सिर्फ एक साल बचा है तो उसको रिटायर नहीं किया जाएगा जब तक कि कोई बहुत ज़्यादा बड़ी मिस्टेक ना हो जाए उसके काम। चौथी कंडीशन, अगर किसी govt employee का पिछले पाँच सालों में कोई प्रमोशन हुआ है, ऐसे भी किसी एम्प्लॉय को रिटायर नहीं किया जाएगा। और पांचवी कंडीशन, ये retirement देते वक्त उस एम्प्लॉय के एंटायर करियर के, पूरे करियर के सर्विस रिकॉर्ड को देखा जाएगा और उसके बेस पे ही ये डिसीजन लिया जाएगा। तो ये थी पांच कंडीशन जिसके बेस पर किसी एम्प्लॉय को निकाला जाना चाहिए या नहीं निकाला जाना चाहिए। ccs pension rules 1972 कहता है कि अगर आप किसी एम्प्लॉय को public interest में निकाल रहे हैं उसके लिए दो कंडीशन मैट होना ज़रूरी है। पहली कंडीशन तो यह है कि अगर वो ए ग्रुप सर्विस में है या बी ग्रुप सर्विस में है, जिसने कि जॉब जो ज्वाइन की होगी गवर्नमेंट जॉब पैंतीस साल से पहले ज्वाइन की होगी और उसकी उम्र पचास साल हो चुकी है, तब भी आप उसको निकालने के बारे में सोच सकते हैं। दूसरा, अगर उसकी सर्विस सी टाइप ग्रुप में है, सी ग्रुप में उसकी सर्विस है, तो उसकी उम्र पचपन साल होना ज़रूरी है। यानी कि ये retirement पचास साल के बाद या पचपन साल के बाद ही दिया जा सकता है एम्प्लॉय को। और ऐसा करने के लिए सरकार उस एम्प्लॉय को तीन महीने की सैलरी देगी या तीन महीने का नोटिस देगी। अगला जो इसका महत्वपूर्ण रूल है वो ये है, जो कि रूल नंबर है फोर्टी एट वन बी, वो ये है कि public interest में आप किसी एम्प्लॉय को निकाल रहे हो तो उसने कम से कम तीस साल की क्वालिफाइंग सर्विस कंप्लीट की हो, और ऐसे में उस एम्प्लॉय को Pension भी मिलेगी, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया था कि इसको एज ए पेनल्टी ट्रीट नहीं किया जाएगा, सिर्फ डिपार्टमेंट की इफेक्टिवनेस को बढ़ाने के लिए ये काम किया जा रहा है। और ऐसे लोगों को निकाला जा रहा है कि जो या तो डाउट है उनकी इंटीग्रिटी के ऊपर, या वो अपना काम सही से नहीं करते हैं, या किसी वजह से सही से परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं। तो ऐसे लोगों को निकाला जा रहा है तो इसको किसी भी तरीके की पेनल्टी नहीं माना जाएगा, और निकालते वक्त उनको जो Pension बनेगी उनकी वो Pension दी जाएगी उनको, और उसके साथ ही उनको तीन महीने का सैलरी या तीन महीने का नोटिस दिया जाएगा उनको। साथ में हर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को एक रजिस्टर मेंटेन करना होगा जिसमें डेटा होगा कि कौन सा एम्प्लॉय कब पचास साल की या पचपन साल की सर्विस पूरी कर रहा है, और जब ये सर्विस उनकी पूरी होने वाली होगी तो उनका एक रिव्यू होगा जिसके बेस पर, मतलब मीन्स हर एक एम्प्लॉय का रिव्यू होगा जिसके बेस पर डिसाइड किया जाएगा कि एम्प्लॉय सच में अपनी जॉब अच्छे से कर रहा है, इसको public interest में निकाला जाना चाहिए, retirement देनी चाहिए या नहीं, ये डिसाइड करना होगा। इस मेमो में भारत की डिफरेंट डिफरेंट कोर्ट्स के द्वारा दिए गए कुछ जजमेंट्स को भी कोट किया गया था कि ऐसा किन किन ग्राउंड पे किया जा सकता है, और मुझे लगता है कि ये बहुत ही अच्छा कदम है सरकार की तरफ से। इसमें कम से कम ये होगा कि एटलीस्ट जो केंद्रीय कर्मचारी हैं, जो टॉप लेवल ए क्लास के बी क्लास के पब्लिक सर्वेंट्स होते हैं, उनको कहीं ना कहीं डर लगेगा किसी भी काम को करने में। क्योंकि आप एक चीज़ नोट करना कि जो भ्रष्टाचार बढ़ता है वो जब एम्प्लॉय अपने करियर के लास्ट स्टेज पर होता है, जब उसको पता है कि मेरी retirement नज़दीक आ चुकी है, ऐसे टाइम पर भ्रष्टाचार बहुत ज़्यादा करना वो शुरू कर देता है, क्योंकि उसको लगता है कि वो इतना पैसा कमा ले इन बचे हुए सालों में कि उसकी बाकी बची ज़िंदगी ऐशो आराम से गुजरे। और ये एक ऐसा थॉट प्रोसेस है कि उसको सही से काम नहीं करने देती है और एम्प्लॉय भ्रष्टाचार करता है। तो या तो भ्रष्टाचार शुरू कर देता है या वो अपना काम तरीके से करना बंद कर देता है, क्योंकि उसको लगता है तो दो साल ही बचे हैं, काम कैसे भी हो जाएगा। तो ये एक शुरुआत है, हो सकता है गवर्नमेंट इन नॉर्म्स को और टफ बनाए।
ताकि हर गवर्नमेंट कर्मचारी के ऊपर एक प्रेशर रहे कि अगर वो काम सही से नहीं करेगा तो उसकी जॉब भी एक आम प्राइवेट एम्प्लॉय की तरह जा सकती है। हालांकि एक चीज़ डिफरेंट है कि उनको Pension मिलेगी, क्योंकि प्राइवेट जॉब में Pension नहीं मिलती है, लेकिन फिर भी एक अधिकारी होना और एक ओहदा छिन जाना वो उनको झेलना पड़ेगा उसमें। तो दोस्तों, आपको ये सरकार का डिसीजन कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और क्या-क्या कमियाँ इसमें हो सकती हैं जो कि एक govt employee को नज़र आ रही होंगी इस मेमो में कमियाँ, तो वो भी मुझे आप बताइएगा कि आपको क्या लगता है कि कहाँ पर चीज़ें मिसिंग हैं इसमें। ये जो नोटिफिकेशन है मैंने डिस्क्रिप्शन लिंक में डाल दिया, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं इस नोटिफिकेशन को। आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। हमसे जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को लाइक करिए। Thank you very much, thanks for watching.